दोस्तों, क्या आप लोगों के भी जो window 10 है या फिर कोई और विंडो है उसमें कुछ इस तरह का इशू आ रहा है, activate window और go to settings to activate window, ऐसा एरर आ रहा है आपके सामने। इसे कैसे हटाना है, कैसे इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा, पूरा इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बस आप लोगों को यहाँ पर मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, काफी सिंपल सा स्टेप रहने वाला है। तो आप लोग मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, मैं आपको लाइव बिल्कुल इसे हटा के दिखाऊंगा। अगर आप चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले आप लोग यहाँ पर कमांड पर आना है और रन पर सर्च कर लेना है, मतलब विंडो पर आपको आना है अपने यहाँ पर और रन सर्च कर लेना है। रन सर्च करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ चुका है। अब यहाँ पर इस जगह पर आप लोगों को लिखना है यहाँ पर रैग एडिट। यहाँ पर देखिए मैं आपके सामने स्पेलिंग का ध्यान दीजिएगा, सामने स्क्रीनशॉट भी आप कर सकते हैं। देखिए ये मैंने लिख दिया है, यही आपको लिख के ओके पर क्लिक करना है। ओके पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना है और आपके सामने एक और विंडो ओपन हो जाएगी। तो देखिए ये मेरे सामने ये पेज ओपन हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में कुछ यहाँ पर मेन्यूज दिख रहे हैं। अब आप लोगों इन मेन्यूज में बहुत ध्यान देना है। ये पांच ऑप्शन दिख रहे हैं, आपको थर्ड नंबर के ऑप्शन के लेफ्ट साइड में एरो पर क्लिक करना है, उस पर क्लिक नहीं करना है ऑप्शन पे। देखिए यहाँ पर आप लोगों को थर्ड ऑप्शन जो है उसकी एरो पर क्लिक करना है। ये एरो बनी हुई है, इस पर इस पर मैं जैसे क्लिक करता हूँ, देखिए जैसे मैंने क्लिक किया ये काफी सारे और ऑप्शन खुल गए। अब यहाँ पर आप लोगों को ये मिल रहा है सिस्टम, सिस्टम की एरो पर क्लिक करना है। ये एरो बनी हुई है लेफ्ट साइड में, इस पर क्लिक कीजिए तो देखिए और इसके अंदर मेन्यू खुल चुके हैं। इस पर मैंने क्लिक किया। अब आपको नीचे आना है और बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। तो अब आप लोगों को यहाँ पर नीचे, इसके नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर करंट कंट्रोल सेट ये लिखा हुआ है, इसकी एरो पर क्लिक करना है। एरो पर, उस ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है। एरो पर मैंने क्लिक किया। अब देखिए यहाँ पर और ऑप्शन आ चुके हैं। अब यहाँ पर जो ऑप्शन आए हुए हैं, यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, सर्विसेज की एरो पर क्लिक करना है सबसे आखिर वाली। तो देखिए अब बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं, आपको, आपको नीचे आना और एक चीज ढूंढनी है। यहाँ पर देखिए नीचे आ जाइए पहले, काफी लंबा मेन्यू आपके सामने ओपन हो जाएगा। देखिए सब अरेंज है अल्फाबेटिकली। तो आप लोगों को यहाँ पर देखिए नीचे आते जाना है, जैसे मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ और यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएगा, यहाँ पर S V S V C, इस पर आप लोगों को यहाँ पर S V S V C ये आपको ढूंढ लेना है। इसी के अंदर आप लोगों को मिलेगा, काफी नीचे जैसे मुझे मिला है वैसे ही मिलेगा। उसकी एरो पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे दो ऑप्शन उसके नीचे ओपन हो रहे हैं, तो आप लोगों को उस पर क्लिक कर देना है S V S V C पर क्लिक कर दिया। अब आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है वो देखिए, यहाँ पर आपके सामने काफी सारी मेन्यू दिख रहा है, स्टार्ट यहाँ पर लिखा हुआ है, उस पर आपको क्लिक करना है और राइट क्लिक करके यहाँ पर मॉडिफाई, मॉडिफाई का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है मॉडिफाई पर। तो देखिए आपके सामने ये पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आप लोगों को लिखना है थ्री, वैल्यू डेट यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा।
और यहाँ पर जितनी भी लिखी हो फोर कर दीजिए, थ्री नहीं फोर कर दीजिए। फिर ओके पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके कर देंगे, आप देखिए यहाँ पर ये फोर लिख गया है यहाँ पर। अब आप लोगों को यहाँ पर इसे ऐसे ही लीव कर देना और कट कर देना है। मैं कट कर देता हूँ। अब देखिए आपने जितना किया, अब दो तीन बार इसे रिफ्रेश कर लीजिए अपने पीसी को और फिर अपने पीसी को शट डाउन कर दीजिए। मैं शट डाउन करके रीओपन करके आप लोगों को दिखाता हूँ। पावर ऑफ करना है, रीस्टार्ट मत कीजिएगा, पावर ऑफ कीजिए फिर चालू कीजिए। तो मैं आपके सामने लाइव करके दिखाता हूँ। तो गाइस देखिए मैंने रीस्टार्ट कर लिया और आप लोग देख सकते हैं मेरा यहाँ पर बहुत ही आसानी से ये जो एरर था हट चुका है, राइट साइड में पूरा क्लीन हो चुका है, कोई भी यहाँ पर अब नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है। तो गाइस कुछ इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने से साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।